बच्पन में हम सब ने सुना की किसी के व्यक्तित्व के बारे में जानना हो तो उसके फुटवेर को ध्यान से देखे फुटवेर असल में व्यक्तित्व का आईना होते है आजकल कोई भी आकेशन में हाई हील्स पहनने का रिवाज आ गया पार्टी हो ऑफिस मीटिंग हो या त्योहार की दिन ट्रेडिशनल ड्रसेस के साथ भी हाई हील्स ही अच्छे लगते है इस तरह हाई हील्स ने अपने आम दर्द के साथ अन्य परेशानियों का भी सामना करना पड़ जाता है हाई हील्स पहनने से पैरों और एडियों में दर्द के साथ शरीर के अन्य हिस्सों पर इसका नेगिटिव इंपेक्ट पड़ता है दरसल हाई हील्स पहनने से पैर के आगे वाले हिस्सों पर अतरिक्त भ पढ़ता है जिससे कई तरह की बीमारियां घर कर लेती है इसमें शौक अब्जर्वेशन ना के बराबर होने से गुटने पर दबाव पढ़ता है जो कुछ दिन बाद दर्द का कारण बन जाता है इससे पेरों में और एडियों में भी दर्द होता है है हिल्स पहनने से शरीर स अंतुलन को बैठती है अगर जराबी पैर इधर उदर डग मगाया तो एडियों में मोच या चोट लगने का डर बना रहता है हाई हील्स पहन कर चलने की वज़े से पूरे शेरीर का वज़न इक्वली पैर पर शेर नहीं होता है यह अनबैलंसड वैट पीट में दर्द का कार जाता है ओवर वेटेड लोग अगर हाई हील्स पहनना तो मजल डेमेज के साथ साथ पोस्चेर भी कराब हो जाते हैं हाई हील्स का आकार कुछ इस तरह का होता है कि नर्व्स में ब्लेट में बराबर तरीके से नहीं हो पाता है Blood circulation के कमी का प्रबाव brain पर होता है जो बिलकुल भी सही नहीं है अगर high heels पहनना ज़रूरी है तो कुछ remedies follow करते हुए high heels से होने वाले नुकसान से बच सकते है Market में foot cushions जो available है वो high heels के अंदर लगा कर पैरों को राहत दे सकते है केमिस के पास gel insert जो मिलता है वो भी दर्द के ऐसा से काफी हद तक बचाती है तोस के बीच foam रखा तो भी relax feel कर सकते है Regular leg exercises करना चाहिए जिससे blood circulation improve होता है Ipsum salt डाले हुए lukewarm water में पैर डुबो के रखने से blood circulation अच्छे से होता है और पैरों से तकान गायब हो जाते है भी भी high heels पहन कर दौडे या सीडिया चडने से बचे See you again with a new topic in Global Encyclopedia Till then take care and have a nice day